Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करते हैं exercise 12.3 से question number six. In a circular table cover of radius 32 centimetre, a design is formed leaving an equilateral triangle ABC in the middle as shown in figure. ये फिगर बुक में बनी हुई है। इसमें यह दिखाया गया है कि ये एक सर्कुलर टेबल कवर है, इसमें बीच में इक्विलेटरल ट्रायंगल को छोड़कर बाकी यहाँ पे डिजाइन बनाया हुआ है और जो सर्कल का रेडियस है वो 32 सेंटीमीटर है। Find the area of the design. तो ये जो डिजाइन बना हुआ है इसके अंदर, इसका आपको एरिया निकालना है। अब देखिए सिंपल सिंपल सबसे पहले आप अपना ये लॉजिक लगाएँगे कि डिजाइन का एरिया एक्चुअली होगा क्या। सबसे पहले लैंग्वेज अपने दिमाग में आप फाइंड आउट किया करें। पूरा ये सर्कल है, सर्कल में से अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल को हम माइनस कर देते हैं तो एरिया ऑफ डिजाइन आ जाएगा। तो सबसे पहले एरिया ऑफ सर्कल ही निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ सर्कल हो जाएगा इस क्वेश्चन के अंदर, फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, पाई इसमें कुछ मेंशन नहीं है तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेंगे, और रेडियस, रेडियस बुक में दिया हुआ है, इसका जो रेडियस है ये 32 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो रेडियस की जगह thirty two into thirty two. अब सेवन से कुछ कट तो रहा नहीं है, तो ऊपर ऊपर इन तीनों नंबरों की मल्टीप्लाई करेंगे। इन तीनों का जब हम प्रोडक्ट करेंगे तो ये प्रोडक्ट आएगा two two five two eight और नीचे सेवन है। इसे सेवन से डिवाइड कर लेते हैं, तो सेवन से डिवाइड करने के बाद ये वैल्यू आ जाती है three two one eight point two eight. Question centimetre में तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। ये हो गई एक चीज़ कि हमने सर्कल का एरिया निकाल लिया। अब बात आती है कि ये जो एबीसी ट्राइंगल है, ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, तो इसका एरिया हम कैसे निकालें। इसके अंदर थोड़ी सी आपको एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। ये क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का या इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि पहले तो इस सेंटर से इसके जो वर्टिसेस है ना, इनको ज्वाइन करना पड़ेगा इस तरह से। डायरेक्ट हम नहीं निकाल सकते इसका इक्विलेटरल ट्राइंगल का। इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया हम जब तो निकाल सकते हैं जब हमें उसकी साइड पता हो। साइड तो इसमें पता ही नहीं है, तो कुछ और ट्रिक लगानी पड़ेगी। ऐसा करने से इस इक्विलेटरल ट्राइंगल को मैंने तीन बराबर पार्ट्स में बांट दिया। जब ये तीन बराबर पार्ट्स बच गए, बन जाते हैं, इसका नाम मैं ओ रख लेता हूं, बीओसी। अब ये देखना है कि इसमें यहां पे जो एंगल बनेगा ये कितना बनेगा।
अब देखिए ये सारे, ये तो बराबर ही है 32, 32, 32, ये तो साइड्स बराबर है। ये इसके हिसाब से ये जो सामने की साइड है ये भी बराबर होंगी, तो बीच के जो एंगल है वो भी बराबर होंगे। अब हम यहाँ निकालेंगे कि ये जो एंगल बनेगा ये एक्चुअली एंगल कितने कितने डिग्री के बन जाएँगे। बनेंगे तो सारे इक्वली, तो बनेंगे कितने के। अब देखिए पूरा जो सर्कल होता है, पूरा सर्कल होता है 360 डिग्री का। अगर उस सर्कल के इस तरह से तीन पार्ट्स बन जाते हैं तो ये तीन हिस्सों में बट जाएगा, यानी 360 को हम 3 से डिवाइड कर देंगे तो ये आ गया 120 डिग्री। तो एक ट्रायंगल के ये जो ये वाला एंगल बनेगा ये 120 डिग्री का बन जाएगा। अब सारे के सारे ट्रायंगल में यहाँ, यहाँ भी 120, यहाँ भी 120, और ये सारे की सारी ये जो दो साइड्स है ना आपस में, ये वाली, ये सारे रेडियस ही तो हैं, ये भी आपस में बराबर है। कहने का मतलब ये कि ये जो तीनों ट्रायंगल बने हैं ना छोटे, इनका जो एरिया है वो बराबर होगा। अब अगर हम एक ट्रायंगल का एरिया निकाल देते हैं, फॉर एग्जांपल BOC का, और उसको 3 टाइम्स कर देते हैं तो ABC का एरिया आ जाएगा। तो पहले तो ये लिखते हैं कि area of triangle ABC, area of triangle ABC हो जाएगा 3 times of area of triangle BOC। अब 3 टाइम्स ऑफ BOC। अब BOC का एरिया कैसे निकलेगा? देखिए इसी तरह का एक क्वेश्चन लास्ट एक्सरसाइज में आ चुका है कि जब ये दो साइड्स हमें दे रखी हो और बीच का एंगल दे रखा हो तो हमारे पास फॉर्मूला होता है हाफ साइड इंटू साइड, क्योंकि ये दोनों साइड्स बराबर है ना, इसलिए मैंने इनको साइड इंटू साइड ले लिया, हाफ साइड इंटू साइड, और जिस इन दोनों साइड के बीच में जो एंगल बनता है उस एंगल का साइन 120, ये 120 बन रहा है ना, तो इसका साइन, ये आप ध्यान रखना इस चीज को। यहाँ पे आप साइड इंटू साइड ना लेके ना ये भी लिख सकते हैं B O into O C, क्योंकि ये कुछ और भी हो सकते हैं। तो जब इस तरह का होता है तो हाफ लिखते हैं, उन दोनों साइड्स को लिखते हैं मल्टीप्लाई में, और जितना ये एंगल बीच में बना होता है इसका साइन ले लेते हैं, यानी साइन 120। अब आगे इसे सॉल्व करते हैं। देखिए ये तो हो गया 3, ये थ्री बाई टू हो गया। ये जो साइड है ये वही साइड है जो 32 और 32 है, ये दोनों है, तो ये ले लिया 32 into thirty two into sine one twenty। अब साइन 120 की वैल्यू हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में डायरेक्ट नहीं होती है। इसी चीज़ को मैंने पिछली एक वीडियो में भी बताया है।
कि साइन 120 को हम लिख सकते हैं साइन 180 माइनस सिक्सटी डिग्री के रूप में, और साइन 180 माइनस सिक्सटी यानी 180 माइनस थीटा, ये जो वैल्यू होती है ये साइन 60 ही होती है। जो हम साइन में 180 के साथ में माइनस करके लिखते हैं ना, तो ये साइन यही हो जाता है जो हम एंगल माइनस करते हैं। तो साइन 180 माइनस सिक्सटी साइन 60 ही हो जाएगा, और साइन 60 की वैल्यू हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में होती है। तो इस साइन 120 को हम लिख लेंगे साइन 60 डिग्री। अब इसे सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखिए इस 2 से 32 एक कट रहा है तो काट लेते हैं 1 और यहाँ आ गए 16। अब तो कुछ कट नहीं रहा। अब क्या करेंगे, 16 और 3 और ये 32, इन तीनों का पहले प्रोडक्ट निकाल लेते हैं। इनका जो प्रोडक्ट आएगा ये आएगा 1536 इंटू, अब साइन 60 की वैल्यू लिखते हैं। साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। यहाँ पे ये टू वन फाइव थ्री सिक्स को डिवाइड कर रहा है, ये टू वन ज़ार पे आ गया, और जब इसे 2 से काटेंगे तो ये आएगा 768। ये मैंने ऑलरेडी कर रखे हैं, तो वीडियो में मैं ये कैलकुलेशंस करके नहीं दिखा रहा आपको, क्योंकि कैलकुलेशन तो आप कर लेंगे। बेसिकली है कि क्वेश्चन को समझना है कि इसके अंदर स्टेप्स क्या हैं। अब ये आ गया 768 इंटू रूट थ्री। अब रूट थ्री की वैल्यू लगाएंगे, रूट थ्री की वैल्यू होती है 1.73। इनका प्रोडक्ट करेंगे तो इनका जो प्रोडक्ट है ये आएगा 1328.64। ये आंसर आ गया एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी। ये जो वाइट वाइट ट्रायंगल है ना, इसका एरिया आ गया। लास्ट में यूनिट लिखना ना भूलें, सेंटीमीटर स्क्वायर। बस यही मैंने शुरू में आपको बताया था कि सर्कल में से ट्रायंगल माइनस कर देंगे तो जो डिजाइन है उसका एरिया आ जाएगा। अब हमारे पास सर्कल का एरिया भी है, ये रहा नंबर 1, और ट्रायंगल का एरिया भी है, ये रहा नंबर 2 पे। अब लिखेंगे अपना एरिया ऑफ डिजाइन। तो एरिया ऑफ डिजाइन पहले लैंग्वेज में लिखेंगे, area of circle minus area of triangle, triangle का नाम लिख देते हैं एबीसी। वैल्यूज हम ऊपर निकाल चुके हैं। एरिया ऑफ सर्कल है 3218.28 और एरिया ऑफ ट्रायंगल है 1328.64। इन्हें माइनस कर देंगे, इन्हें माइनस करते ही वैल्यू आ जाएगी 1889.64 और सारा क्वेश्चन सेंटीमीटर में, तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर। लास्ट में आप यूनिट ना भूलें, बीच में जो कैलकुलेशंस होती है उनमें आप ना भी लगाएंगे तो भी चल जाता है। तो क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये सबसे ज़्यादा बार आता है। अगर आप इसको सिंपल तरीके से करेंगे तो यही बेसिकली इसमें स्टेप्स हैं कि सबसे पहले आप सर्कल का एरिया निकाल लें, उसके बाद ट्रायंगल एबीसी का एरिया निकालने के लिए थ्री टाइम्स ऑफ बीओसी कर दें। और बीओसी का क्या तरीका है वो मैंने आपको बता दिया, हाफ लगाएंगे, ये जो दो साइड्स होती हैं इनका मल्टीप्लाई करते हैं और जो बीच में एंगल बनता है इसको साइन में ले लेते हैं हम। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।